Hello Guys, आज मैं आपके ले के आया हूँ एक बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो की BCI के OpenNet Trial क्या होते हैं आपने Open Trial के बारे में सुना होगा, Open Age Trial के बारे में सुना होगा लेकिन OpenNet Trial के बारे में कभी नहीं सुना होगा तो guys ये वीडियो बहुत ही ज्यादा interesting होने वाली है, आपको बहुत ही अच्छी information मिलने वाली है, जो आपने कभी नहीं सुनी होगी, तो guys इस वीडियो को लाग तक जरूर देखना, open net trial क्या होते हैं, BCCI के, तो guys ये trial होते हैं, जैसे कि guys पहले जो normal trials होते हैं, उसमें running करवा जाती है, bowling करवाई जाती है, बैटिंग करवाई जाती है, और बस normal ही जे सब कुछ होता है, दो वर बैटिंग के लिए जाते हैं, लेकिन guys, open net trial में क्या होता है, एक खास तरह की situation दी जाती है, trial में, जैसे कि आपको बोला जाएगा, कि आपको दो बालो में 5 रन चाहिए, त तो आप कैसा shot खेलोगे, third man उपर है, तो आप कैसे shot खेलोगे, और और भी ऐसी बहुत सारी situation जो की match में होती है, तो आपको ऐसी situation दी जाती है, तो guys, अब आपके मन में ये सवाल होगा, कि ये trial कब होते हैं, और इसमें कैसे जाया जाता है, तो guys, ये trial ज्यादा तर T20, जो trophy ही होती है, BCCI के लिए उसमें होते हैं, और ये professional player के लिए होते है, जाने कि जो player district, जा रंजी level पर खेल चुके होते हैं, उनके लिए होते हैं, और उनका mentally जो focus है game पर वो check किया जाता है, कि उन्हें field की कितनी समझ है, कि जब field ऊपर हो, तो तब कैसे batting करनी है, और जब field ख cricket की और दूसरी T20 leagues होगी, तब आपको मौका मिल सकता है, तो guys मैं ये ऐसे ही नहीं बोर रहा, मैं आपको prove के साथ बता सकता हूँ, आपने महिंदर सिंख धोनी movie तो देखी होगी, तो guys उसमें open net trial का एक scene है, जिसमें selector धोनी को बोलता है कि धोनी इतने ball में इतने run चाहिए तो तब महिंदर सिंख धोनी महाँ पर short लगाते हैं, तो ये open net trial का ही एक उधारन है, तो guys अब आपको समझ आ गया होगा कि open net trial क्या होते हैं और ये कैसे होते हैं, तो guys अगर आपको भी PC से के open net trial खेलने हैं, तो guys आपको domestic level पर बहुत मेहनत करनी होगी, जिससे कि आप बड subscribe कर दीजिए